हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना, ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। साथ में टेलीग्राम, ट्विटर और इंस्टा फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज बात करूंगा छः रुपये का टोल वाला स्टॉक। जी हाँ दोस्तों, आपने कभी ना कभी टोल तो दिया ही होगा अपनी ज़िंदगी में, राइट। अगर आप दिल्ली से बाहर जाते हो या आप किसी दूसरे स्टेट के बॉर्डर में आते हो तो डेफिनेटली वहाँ पर आपको छोटा सा एक टोल देना पड़ता है। तो लाया हूँ आपके लिए एक NOIDA, अगर आपने सुना होगा यूपी में पड़ता है, यूपी और दिल्ली के बॉर्डर के आसपास। तो NOIDA में एक TOLL BRIDGE COMPANY है, ये मात्र छः रुपये का पेनी स्टॉक है, जिसमें एक अच्छी खासी तेज़ी आज स्टॉक में देखने को मिली है। और पर्सनली दोस्तों लास्ट सितंबर 2020 से स्टॉक को मैं देख रहा हूँ दो रुपये ढाई रुपये के लेवल से, राइट। पर्सनली मेरे जो स्टॉक के टारगेट थे आठ रुपये के टारगेट थे, वो ऑलमोस्ट डन हो चुके हैं और आज तक मैंने कभी इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाया। फर्स्ट टाइम वीडियो कवर कर रहा हूँ। तो देख लेते हैं भाई हम कहाँ सबसे अच्छी एंट्री स्टॉक में कर सकते हैं जहाँ पर हमें नॉमिनल या मिनिमम लॉस हो, राइट, जिसमें हमें सबसे कम लॉस हो सके, राइट। और बात करूँगा कितने रुपए के टारगेट के लिए हम फ्यूचर में स्टॉक में बैठ सकते हैं या देख सकते हैं चार्ट के माध्यम से, और शेयर करूँगा कंपनी के फंडामेंटल। वैसे कंपनी के जो फंडामेंटल एनालिसिस है वो एकदम जीरो है, क्योंकि कंपनी ना ठीक नहीं है, प्रॉफिटेबल कंपनी नहीं है, ठीक है। कंपनी का स्टॉक का प्राइस काफ़ी ऊपर के लेवल से नीचे गिरा है, क्योंकि इनके बीच में विवाद चल रहा है गवर्नमेंट और इनके बीच में, तो टोल के चक्कर में वो विवाद चल रहा है, इसी वजह से स्टॉक का प्राइस काफ़ी लो में आपको मिल रहा है। जैसे ही विवाद सलटेगा डेफिनेटली भाई स्टॉक का प्राइस रॉकेट हो सकता है। तो वो न्यूज़ कब आएगी इसके बारे में अभी कोई राय नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी पाँच या छः साल से मैं लगातार स्टॉक को देख रहा हूँ। मेरा एक दोस्त था, है by the by the way, वो लगातार इसके ऊपर मुझे बताया करता था ये स्टॉक है, इसकी कुछ न्यूज़ चल रही है, अगर ये न्यूज़ सलटेगी तो डेफिनेटली स्टॉक मल्टी बैगर होगा। तो भैया अभी तक पाँच साल हो गया, वो अभी तक नहीं हो पाया, जब स्टॉक का प्राइस I think ग्यारह बारह रुपये ट्रेड किया करता था, ठीक है। तो अभी क्या करना है आपको, हम वो तो कर लेते हैं, वो पास्ट की बात है, ठीक। तो आज स्टॉक में क्या हुआ मैं आपको पहले वो बताता हूँ। एट्टी फोर परसेंट का माल लोग घर लेके गए सी एन सी ऑर्डर में। साथ में दोस्तों एक अच्छी खबर स्टॉक के लिए ये निकल के आ रही है, दो हज़ार सोलह में तो स्टॉक के पास लोन था, डेट था, ठीक है, लेकिन अभी ना कंपनी ने 80 परसेंट लोन चुका दिया है, मात्र 10 करोड़ का लोन के आसपास का लोन रह चुका है, जो पहले पैंसठ करोड़ था। तो मतलब 80 परसेंट लोन इन्होंने दे दिया है। इसका मतलब फ्यूचर में कंपनी डेट फ्री बन सकती है। अगर ऐसा हो जाता है तो भाई ये छः रुपये का डेट फ्री स्टॉक जो अभी लॉस मेकिंग है, डेफिनेटली फ्यूचर में प्रॉफिटेबल कंपनी बन सकती है। अगर प्रॉफिट आएंगे तो भैया जो स्टॉक का प्राइस छः रुपये कल सोलह रुपये भी हो सकता है। और एक और बात ऐड करना चाहूँगा, ये स्टॉक अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में मिल रहा है, जो बुक की रियल वैल्यू है, बुक वैल्यू स्टॉक की निकल के आती है वो सत्रह रुपये के आसपास निकल के आती है। तो भैया स्टार्ट करते हैं स्टॉक के नाम से। अच्छा लगेगा तो वीडियो लाइक कर देना, हो सके तो शेयर कर देना। कहाँ करोगे? फेसबुक में, ट्विटर में, टेलीग्राम में, जहाँ आप कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों देखिए, आपको भी सीखना है और हमें भी सिखाना है, साथ में हमें सीख के सिखाना है, समझ पा रहे हो? स्टॉक मार्केट एक लॉन्ग टर्म करियर है, यहाँ पर आपको सीखते रहना पड़ेगा अगर आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। ये मत सोचना कि मैंने कल एक ये सीख लिया तो मैं आज बहुत बड़ा वो तीस माह खा बन गया, जो भी होता है, राइट। आपको यहाँ पर कंटिन्यूसली आपको स्टडी करते रहना पड़ेगा अगर आगे ग्रो करना है लाइफ में तो, ठीक है। बेसिकली स्टॉक मार्केट की बात कर रहा हूँ और हर फील्ड में आपको ये करना पड़ता है। तो आपको करना क्या है, अगर आपको ग्रो करना है तो सिंपल है बॉस, आइए मेरी क्लास में, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। जो चीज़ें मैं यूट्यूब में अपलोड करता हूँ आपने रिजल्ट तो देख ही लिए, ठीक है। अगर जिन्होंने नहीं देखे तो मेरे हो सके तो पुराने वीडियोस उठा के देखो, हो सके तो आने वाले फ्यूचर में जो स्टॉक्स डालूंगा उनके वीडियोस उठा के देखना, और हो सके तो जो निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स मैं फ्यूचर में डालने वाला हूँ उसको भी आप देखना। उसके बेसिस में आप तय करना कि मेरी क्लास में आपको अटेंड करना है नहीं करना है। तो फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास होने वाली है, आ जाइए, संडे को क्लास होगी। वी आर स्टॉक करके हमारा इंस्टाग्राम चैनल है, या मुझे मेल कर दो, या मुझे आप ट्विटर में मैसेज कर दो, जो करना कर दो। लेकिन करना कैसे है, इस वीडियो को शेयर करना है और पुराने वीडियोस को शेयर करना है। उसके बाद डायरेक्ट मैसेज करना है मुझे स्क्रीनशॉट के साथ कि हमने आपका वीडियो शेयर कर दिया, हमें क्लास का लिंक दीजिए। तो मात्र सौ या दो सौ व्यक्ति वो होते हैं जिनको मैं लिंक्स देता हूँ, क्योंकि वो वीडियो शेयर करते हैं। तो अगर आप उस ग्रुप में आना चाहते हो भाई मोस्ट welcome है, स्वागत है, हाथ जोड़ के स्वागत है। अगर आप आना चाहते हो आइए, सीखेंगे साथ में, साथ में आगे बढ़ेंगे। तो बात करते हैं छः रुपये के स्टॉक के नाम के साथ, जिसका नाम है Noida Toll Bridge. एक सेकेंड यार। तो दोस्तों आप स्टॉक का नाम देख सकते हो, आपको स्क्रीन में दिख जाएगा आपकी Noida Toll Bridge Company का स्टॉक का नाम है। अभी छः रुपये साठ पैसे आसपास ट्रेड कर रहा है। मैक चार्ट की बात करता हूँ तो दोस्तों देख सकते हो स्टॉक काफ़ी ऊपर के लेवल से गिरा है। सौ रुपये का, अस्सी रुपये का स्टॉक ने हाई लगाया था दो हज़ार आठ में, लगातार नीचे गिर रहा। स्टॉक ने दो रुपये का लो लगा के ऊपर जाने का प्रयास कर रहा है। स्टॉक ने हाल फिलहाल के दिनों में अपना रजिस्ट्रेशन टेस्ट किया है जो निकल के आता है आठ रुपये के आसपास। तो डेफिनेटली आठ रुपये के ऊपर जो भी रजिस्ट्रेशन बनाया लास्ट मंथ आप बोल सकते हो तीन चार महीने पहले, अगर इसके बाद सस्टेन कर देता है तो डेफिनेटली आपको स्टॉक काफ़ी बड़े टारगेट दिखा सकता है, आराम से बारह से पंद्रह रुपये के टारगेट। तो अब लेके चलता हूँ कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस की तरफ, उसके बाद शेयर करूँगा मेरा खुद का चार्ट व्यू की कहाँ एंट्री है, क्या स्टॉप लॉस है, क्या टारगेट है, ठीक है। तो फंडामेंटल एनालिसिस करने से पहले एक बार कंपनी का आज का कामकाज चेक कर लेते हैं कि आज स्टॉक में कैसा कामकाज हुआ है। आप देख सकते हो ये रहा Noida Toll Bridge का मैंने एनएससी का डेटाबेस खोल रखा है। तीन लाख क्वांटिटी ट्रेड की गई थी, तीन साढ़े तीन लाख के आसपास, उसमें से दो लाख छहत्तर हज़ार almost two point six lakh quantity लोग घर लेके गए। ऑलमोस्ट एट्टी फोर परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज निकल के आता है, जो काफ़ी बड़ा होता है सौ में से। मतलब सौ में से सौ व्यक्ति है स्टॉक में पैसा लगाया, उसमें से 84 व्यक्ति स्टॉक को घर लेके गए, मतलब सीएनसी ऑर्डर में। इसका मतलब फ्यूचर में कुछ बड़ा हो सकता है, इसलिए वो उतना बड़ा पैसा स्टॉक में लगा रहे हैं। अगर बात करते हैं स्टॉक का मार्केट कैप की, तो 112 करोड़ का बहुत अच्छा मार्केट कैप है, ठीक है। बुक वैल्यू काफ़ी सस्ते में आपको मिल रहा है, राइट। बाकी आठ रुपये सत्तर पैसे का स्टॉक का ऑल टाइम हाई है, मतलब अभी लास्ट बावन हफ्ते का हाई आठ रुपये सत्तर पैसे निकल के आता है। साथ में कंपनी के एक रुपये की भी प्लेज होल्डिंग नहीं है, साथ में आर ओ सी और ये सब आपको नेगेटिव देखने को मिल सकता है। साथ में बात करते हैं कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, राइट, अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में मिल रही है। साथ में मैंने आपको इसे बताया था कंपनी ने काफ़ी तगड़ा वाला लोन चुकाया है, जो भैया एक हमें कॉन्फिडेंट देता है कि फ्यूचर में डेफिनेटली स्टॉक आपका ऊपर जा सकता है। नीचे गिरने का कारण क्या है? पुअर सेल्स ग्रोथ, ठीक है। और साथ में अगर बात करते हैं कंपैरिजन में दोस्तों, आप देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन में आता है और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में ये स्टॉक आता है, ठीक। अगर बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो दोस्तों देखिए दिसंबर में कंपनी की जो सेल्स थी ऑलमोस्ट तीन करोड़ के आसपास थी और कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट सिक्सटी थ्री लाख के आसपास देखने को हमें मिला था। साथ में अगर बात करते हैं दोस्तों कंपनी का जो इंटरेस्ट आप देख सकते हो, ये इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट की मार दोस्तों देखिए कितना इस, इनको इंटरेस्ट देना पड़ता है। इस कंपनी ने अभी तो जीरो इंटरेस्ट दिया है यहाँ पर, राइट, अभी तो जीरो था, ठीक है, अब जीरो हो चुका है। पहले जो कंपनी का इंटरेस्ट था यहाँ देख सकते हो तेईस करोड़ रुपए के आसपास का कंपनी इंटरेस्ट देती थी दो हज़ार छः के आसपास, ठीक है। अब जैसा आपको पता है कंपनी अभी डेट फ्री हो चुकी है, होने वाली है, तो डेफिनेटली दोस्तों जो कंपनी का प्रॉफिट है काफ़ी अच्छे आने चाहिए और आ सकते हैं फ्यूचर में। साथ में दिसंबर में नौ करोड़ का लॉस था और उससे पहले सितंबर में ग्यारह करोड़ के आसपास का कंपनी ने लॉस दिखाया था। मैंने आपको शुरू में बताया था कंपनी के फाइनेंशियल इतने अच्छे नहीं है, ठीक है, कंपनी लगातार आपको लॉस दे रही है। लास्ट चार साल में कंपनी की परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है, ठीक है। बात करते हैं बैलेंस शीट की तो कंपनी के पास रिजर्व एक सौ चौवालीस करोड़ के आसपास के रिजर्व है। साथ में मात्र 18 करोड़ के आसपास का लोन रह चुका है, जो पहले 65 करोड़ के आसपास देखने को हमें मिला था। तो मतलब 80 परसेंट का लोन कंपनी ने चुका दिया है। अब बात करते हैं कैश फ्लो की तो 10 करोड़ के आसपास का अच्छा खासा कैश फ्लो है। साथ में शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करता हूँ तो 26 परसेंट के आसपास प्रमोटर का विश्वास है। साथ में पब्लिक की होल्डिंग 64 परसेंट निकल के आती है, क्योंकि पब्लिक में बहुत सारे बंदे होते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें सिर्फ ये नहीं है, बहुत सारे हैं, ठीक है। और साथ में फोर परसेंट के आसपास आपके डी I I और आपके गवर्नमेंट का पैसा पाँच परसेंट के आसपास लगा हुआ है। तो दोस्तों अब आता है क्वेश्चन मार्क कि भैया स्टॉक में एंट्री कब करनी है और कब हमारा स्टॉप लॉस और क्या, क्या टारगेट के हम स्टॉक में वेट कर सकते हैं। दोस्तों आपको एक बात बोल देना चाहता हूँ, ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए मुझे पसंद नहीं आता है। शॉर्ट टर्म में आप ट्रेडिंग कमा के, मतलब स्विंग ट्रेडिंग कमा के स्टॉक से निकल सकते हो, कुछ पैसे कमा के, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ स्टॉक का जो चार्ट व्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर स्टॉक आपको छः रुपये चालीस पैसे के लेवल से फ्यूचर में मिलता है, अभी चल रहा है छः रुपये अस्सी पैसे, अगर फ्यूचर में छः रुपये चालीस पैसे के आसपास स्टॉक आपको मिलता है, डेफिनेटली एक बार ही नीचे आएगा, तो यहीं आपको मौका मिल सकता है स्टॉक को एंट्री करने का दोबारा से, क्योंकि अभी तो अपर सर्किट में क्लोज हुआ है तो अभी मौका नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, एक दो दिन बाद आपको डेफिनेटली छः रुपये चालीस पैसे स्टॉक दिखा सकता है, वहाँ आप स्टॉक को एंट्री कर सकते हो। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना, आप एक बार खुद की रिसर्च ऐड करना, साथ में रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट को फॉलो पक्का कर लेना, ठीक है। बात करते हैं क्या स्टॉप लॉस के लिए हम स्टॉक में वेट कर सकते हैं। दोस्तों देख सकते हो, मैं अगर बात करता हूँ स्टॉप लॉस की तो आप स्क्रीन में देख सकते हो क्लियरली पाँच रुपये चौंसठ पैसे के आसपास का हमें स्टॉप लॉस लगाना चाहिए स्टॉक में, ठीक है। तो पाँच रुपये चौंसठ पैसे का स्टॉप लॉस लगा के स्टॉक में वेट कर सकते हो। बाकी अगर बात करें टारगेट की, दोस्तों टारगेट स्टॉक के निकल के आते हैं सात रुपये साठ पैसे, क्योंकि स्टॉक का एक रजिस्टेंस एरिया जब इसके ऊपर एक क्लोज करेगा डेफिनेटली आपको स्टॉक काफ़ी बड़े टारगेट दिखा सकता है, राइट।
बाकी अगर मैं बात करता हूँ हॉट स्टॉक में क्या बढ़िया है दोस्तों, मेरे हिसाब से स्टॉक में बस इतना ही है, राइट। आपको डेफिनेटली एक बार मौका देना चाहिए स्टॉक को। मेरी होल्डिंग स्टॉक में कुछ नहीं है, कोई पर्सनल वो नहीं है कुछ, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगता है आप डेफिनेटली पैसा लगा सकते हो, अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो स्टॉक को इग्नोर कर सकते हो, राइट। आपको मैंने बता दिया छः रुपये चालीस पैसे अगर आता है तो आप स्टॉक को एंट्री कर सकते हो। पाँच रुपये साठ पैसे का स्टॉप रहेगा, सात रुपये साठ पैसे का पहला टारगेट है। अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो आपको नौ रुपये और दस रुपये के टारगेट स्टॉक बहुत जल्द दिखा सकता है। तो वीडियो को समाप्त करता हूँ, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कॉमेंट कर देना। मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। चलो बाय बाय, टेक केयर।